नमस्कार, अब आप मुख्य समाचार सुनिए। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ऑफिस को उड़ाने की धमकी, अलकायदा के नाम से आया मेल। 1990 बैच के आईपीएस दलजीत सिंह चौधरी बने बीएसएफ के नए डीजी, संभाला अतिरिक्त प्रभार। लोबिन हेम्ब्रम को हाईकोर्ट से झटका, सदस्यता समाप्ति पर रोक लगाने से इनकार। झारखंड विधानसभा में हेमंत सोरेन का बड़ा ऐलान, कहा दोबारा बनी इंडिया सरकार तो हर घर को देंगे एक एक लाख। रांची में सब इंस्पेक्टर अनुपम कच्छप की गोली मारकर हत्या, रिंग रोड पर मिला शव। चतरा में नदी की तेज धार में बही तीन बच्चियां, दो की बची जान, एक लापता। समाचार अब विस्तार से। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar का पटना कार्यालय को उड़ाने की धमकी मिली है। अलकायदा के नाम के ग्रुप से सीएमओ कार्यालय को मेल आया है। एटीएस ने मामले की जांच की, उसके बाद प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। प्राथमिकी 2 अगस्त को दर्ज की गई। सचिवालय थाने में इस बारे में एफआईआर दर्ज की गई है और मामले की जांच में पुलिस जुट गई है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मानसून सत्र के आखिरी दिन शुक्रवार को विपक्ष पर जमकर हमला बोला। हेमंत सोरेन ने ऐलान किया कि इंडिया की सरकार बनी तो हर घर को एक एक लाख देंगे। विपक्ष पर निशाना साधते हुए हेमंत सोरेन ने कहा कि उनकी सरकार ने डेढ़ लाख नौकरियां दी तो उन्हें जेल में डलवा दिया गया। पांच महीने सरकार में रहते तो पांच लाख नौकरी देते। आगे देखिएगा इनके पचास फीसदी विधायक हारेंगे। हेमंत सोरेन ने कहा कि वो गर्व से कहते हैं कि जो हमने पांच साल में किया ये पचास साल में नहीं कर पाते। ये न काम करते हैं और न करने देते हैं। झारखंड में अपराधियों ने एक सब इंस्पेक्टर की गोली मारकर हत्या कर दी। हत्या की वारदात राजधानी रांची के कांके एरिया में शुक्रवार रात को हुई। मृतक 2018 बैच के दारोगा थे। फिलहाल वो छुट्टी पर थे और स्पेशल ब्रांच में तैनात थे। मृतक सब इंस्पेक्टर का नाम अनुपम कच्छप बताया जा रहा है। फिलहाल हत्या के कारणों की वजह का पता नहीं चल सका है। पुलिस ने अब मामले की जांच शुरू कर दी है। बीएसएफ के महानिदेशक दलजीत सिंह चौधरी ने शनिवार को सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाल लिया। उत्तर प्रदेश कैडर के 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी दलजीत सिंह चौधरी ने नितिन अग्रवाल से कार्यभार ग्रहण किया। नितिन अग्रवाल को शुक्रवार को केंद्र सरकार द्वारा उनके मूल कैडर में वापस भेज दिया गया था। झारखंड मुक्ति मोर्चा से निष्कासित विधायक लोबिन हेम्ब्रम को झारखंड हाईकोर्ट से झटका लगा है। कोर्ट ने सदस्यता समाप्त किए जाने के आदेश पर फिलहाल रोक लगाने से इनकार कर दिया। अब इस मामले की अगली सुनवाई चार हफ्ते बाद की जाएगी। बोरियो के निवर्तमान विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने 25 जुलाई को विधानसभा के स्पीकर कोर्ट द्वारा उनकी सदस्यता रद्द करने के फैसले को झारखंड हाईकोर्ट में चुनौती दी। याचिका में उन्होंने कहा कि स्पीकर ने विशेष दबाव में आकर यह फैसला लिया। झारखंड के चतरा की चुंदरू बड़की नदी की तेज धार में एक लड़की बह गई। लड़की अपनी तीन सहेलियों के साथ जंगल से फुटका लेकर लौट रही थी। इसी दौरान यह हादसा हो गया।
जिले के टंडवा थाना इलाके के चुंदरू बड़की नदी में शनिवार को बड़ा हादसा हुआ। नदी की तेज धार में तीन लड़कियां बह गई। हालांकि दो लड़कियों ने किसी तरह हाथ पैर मारकर अपनी जान बचा ली, लेकिन एक लड़की खुद को संभाल नहीं सकी और नदी की तेज धार में बह गई। अब तक उसका कुछ पता नहीं चल पाया है। लापता बच्ची की तलाश जारी है। मौसम विभाग ने अगले तीन चार दिनों के लिए अनुमान जताया है। इसमें कई राज्यों के लिए चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों में जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी बारिश होने का अनुमान है। इसके अलावा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के साथ साथ बिहार और झारखंड में भी मौसम के हालात ठीक नहीं हैं। मौसम विभाग ने बिहार के नौ जिलों के लिए अगले 36 घंटे के दौरान आंधी और आकाशीय बिजली गिरने और अत्यधिक बारिश होने का रेड अलर्ट जारी किया है। अरवल, बेगूसराय, भागलपुर, गया, जमुई, जहानाबाद, कैमूर, कटिहार, खगड़िया, लखीसराय, मुंगेर, नालंदा, नवादा, रोहतास और शेखपुरा जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। समाचार समाप्त हुए। नमस्कार। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और समाचार के बारे में कमेंट कर अपने विचार हमें ज़रूर बताएं।